नमस्कार दोस्तों, Technologysmartphone चैनल में आपका स्वागत है। हमसे कुछ लोगों ने पूछा था कि Realme C thirty five phone कैसा फ़ोन है, बाय करना चाहिए या नहीं। आज हम इस वीडियो में ऐसे ही कुछ स्मार्टफोन के बारे में बताएंगे जो बारह हज़ार के आसपास मिलते हैं और इन सभी फ़ोन के प्रो और कॉन्स के बारे में भी बताएंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला फ़ोन है Realme C thirty five जो अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है। सबसे पहले इसके जल्दी से इसके स्पेक्स के बारे में बताते हैं, इसके बाद इसके प्रो और कॉन्स के बारे में बताएंगे। बात करें इसके बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन की तो यह पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ आता है, लेकिन बैक पैनल में ग्लॉसी फिनिश दिया गया है। देखने में यह Realme 9i जैसा दिखाई देता है, लेकिन इसमें एक साथ में दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसके साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। इसमें 6.6 inch full H D plus I P S display water drop notch के साथ दिया गया है। यह phone 60 hertz refresh rate और मैक्सिमम 480 निट्स की पीक ब्राइटनेस के साथ आता है। इसके बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा और 0.3 मेगापिक्सल का बोके इफेक्ट कैमरा दिया गया है। बैक कैमरे से फुल एचडी और एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं सेल्फी के लिए 8 मेगापिक्सल कैमरा दिया गया है। फ्रंट कैमरे में एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें Unisoc T six hundred sixteen processor दिया गया है। यह एंड्रॉयड 11 पर रन करता है। यह फ़ोन में U F S two point two का स्टोरेज दिया गया है। इसमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी दिया गया है और इसी को चार्ज करने के लिए 18 वाट का चार्जर दिया गया है। यह फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के लिए बारह हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये पे करने होंगे। अब इस फ़ोन के कॉन्स की बात करें तो इस फ़ोन में अल्ट्रा वाइड कैमरा नहीं दिया गया, जो कि इस प्राइस में अल्ट्रा वाइड कैमरा बहुत सारे फ़ोनों में मिलता है। इस फ़ोन में प्रोसेसर बहुत पुराना दिया गया है, जो कि इसमें हैवी गेमिंग नहीं कर सकते हैं। इस फ़ोन में बहुत सारे ब्रॉडवेयर देखने को मिलते हैं। इसमें सिर्फ 18 वाट का चार्जर दिया गया, कम से कम इसमें 33 वाट का फास्ट चार्जर होना चाहिए था। अब इस फ़ोन के प्रोज की बात करें तो इसमें सिर्फ डिज़ाइन बहुत अच्छा दिया गया है। इस फ़ोन में सिर्फ नॉर्मल काम कर सकते हैं, हैवी काम नहीं कर सकते हैं। अगला फ़ोन है Redmi Note 11। चलिए जल्दी से इसके स्पेक्स के बारे में बताते हैं, इसके बाद इसके प्रो और कॉन्स के बारे में बताएंगे। इसकी बॉडी पॉलीकार्बोनेट का दिया गया है। इसमें 6.43 inch full H D plus super AMOLED display punch hole के साथ देखने को मिलता है। इसमें 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम 700 निट्स की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। इस फ़ोन में डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 दिया गया है। इस फ़ोन में ब्राइटनेस और कलर्स काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। इसके बैक में क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा दिया गया है। इस कैमरे से फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल कैमरा दिया गया है। इस कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इमेज क्वालिटी में बहुत अच्छा दिया गया है। इसमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 680 प्रोसेसर दिया गया है। इसमें डुअल स्टीरियो स्पीकर और साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। इस फोन में एक साथ दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। I P fifty three rating I R blaster भी दिया गया है। इस फोन में गेमिंग भी बहुत अच्छे से कर सकते हैं।
अब बात करें इसके बैटरी की तो इसमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी दिया गया और इसी को चार्ज करने के लिए थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है। यह फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है, लेकिन अमेजोन और फ्लिपकार्ट के ऑफर में यह बारह हज़ार के आसपास मिल जाता है। रेडमी नोट 11 के प्रोस की बात करें तो इसमें डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है। इसमें फास्ट फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। इस फोन में फोर जी प्लस का सपोर्ट दिया गया है, यानी कि कैरियर एग्रीगेशन दिया गया है, जो कि नेटवर्क को बहुत स्ट्रॉन्ग बनाता है। इस फ़ोन में सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। बेस्ट बैटरी बैकअप और उसके साथ थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिलता है। अब इस फ़ोन के कॉन्स की बात करें तो इसमें बहुत ज़्यादा हैवी गेमिंग नहीं कर सकते हैं, नॉर्मल गेमिंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। अगला फ़ोन है इन्फिनिक्स नोट 11। चलिए जल्दी से इसके स्पेक्स के बारे में बताते हैं और इसके प्रो और कॉन्स के बारे में बताएंगे।
इसमें 6.7 inch full HD plus super AMOLED display दिया गया है, जो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास के साथ आता है। ज़बरदस्त डिस्प्ले दिया गया है, आपको डिस्प्ले से कोई शिकायत नहीं होगी। इसकी बॉडी पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है। इसके साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। इसमें MediaTek Helio G eighty eight processor दिया गया है। इसमें गेमिंग बहुत अच्छे से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यह एंड्रॉयड अलेवन पर रन करता है। इसके बैक में डुअल कैमरा सेटअप दिया गया है। फिफ्टी मेगापिक्सल का primary camera plus two megapixel का कैमरा दिया गया है। इसमें ए आई का सपोर्ट भी दिया गया है। सेल्फी के लिए सिक्सटीन मेगापिक्सल कैमरा दिया गया है। इसमें ट्रिपल सिम स्लॉट दिया गया है, यानी कि एक साथ दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसमें स्टीरियो स्पीकर भी दिया गया है। इसमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी दिया गया है और इसी को चार्ज करने के लिए थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है। अब बात करें इसके प्राइस की तो यह सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के साथ बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये है।
अब इस फ़ोन के प्रोस की बात करें तो इसका डिज़ाइन बहुत अच्छा दिया गया है। इसमें डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है, जो कि बहुत अच्छी बात है। इस फ़ोन में full H D plus super AMOLED display देखने को मिलता है। इस फ़ोन में थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जर दिया गया, जो कि बहुत अच्छी बात है। इस फ़ोन के कॉन्स के बारे में बताते हैं। इस फ़ोन में बॉक्स बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। अभी हमने बारह हज़ार के रेंज में कुछ स्मार्टफोन के बारे में बताए हैं, इसके प्रो और कॉन्स के बारे में भी बताए हैं। आशा करता हूँ यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो Technologysmartphone चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके।